खत्रों के खिलाडी सीजन 12 के लिए आखरकार कॉन सा दो नाम हो चुका है कन्फर्म वैल Big Boss सीजन 13 के और बिग बॉस सीजन 15 के कौन से कन्टेस्टेंच हो गए है खत्रों के खिलाडी सीजन 12 के लिए कन्फर्म चलिए बूरी अबदीर बताते हैं आपको इस वीडियो में नमशकार में स्ट्रस्टे के आप सो कस्वागत करती हूँ हमारी यूट्व चानल पर अगर आपने मुझे अब तक इंस्ट्रड्राम पर फॉलो नहीं किया है तो जरूर कीजे मडल स्ट्रस्टे के नाम से मौझे हूँ वेल आपको बता दो कि बिग बोस सीजन 15 खत्म हो चुका है और अब फैंस के मन में और फैंस के दिल में सर्फ और सर्फ एक्साइटमेंट भड़ी है खत्रों के खिलारी को लेकर जहां जहां खत्रों के खिलारी सीजन 12 को लेकर कई कंटेस्टंस के कई सलविटीस के नाम सामने आ रहे हैं वहीं मेकर्स जो हैं वो बड़े-बड़े नाम को अप्रोच भी करने में लगे पड़े हैं जहां कि सबसे पहले तो आसम डियास का नाम आ रहा था लेकिन आसम रियास फलाल कंफॉर्म नहीं है लेकिन आपको बता दू कि इसी बीच बिग बोस सीजन 13 के कंटेस्टन जी हाँ राजीव दात्या ने कर लिया है कॉंट्राट साइन और राजीव दात्या बन गए हैं खत्रों के खिलाड़ी सीजन 12 के कंफॉर्म कंटेस्टन वेल इनके अलावे विग बोस सीजन 13 के कंटेस्टन यानि की पारस छापरा का भी नाम आ रहा है सामने अब देखना दल्चस्प होगा कि क्या पारस छापरा खत्रों के खिलाड़ी सीजन 12 में आते हैं नजर या फर नहीं आप कितने जादा एक्साइड़ेड हैं इन दोनों कंटेस्टन को खत्रों के खिलाड़ी सीजन 12 में देखने के लिए कमेंट सेक्शन में जरू बताएए साथी साथ एंटर्टीन्मेंट दुनिया के वाकी खबरों के लिए जुड़े रहे हमार चाल के साथ थनिवाइ